और अहम खबर का, और सरकार अब हेल्थ रेगुलेटर गठन करने की योजना बना रही है। ET Now Swadesh की इस एक्सक्लूसिव खबर पर और जानकारी लेते हैं अनुराग शाह से। अनुराग, बताइए क्या डिटेल्स हैं आपके पास?
सरकार हेल्थ रेगुलेटर की स्थापना पर विचार कर रही है। जी हाँ, ये काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट है। जिस तरह से देश के अंदर कैपिटल मार्केट का रेगुलेटर है, इंश्योरेंस का रेगुलेटर आईआरडीए है, लेकिन जो हॉस्पिटल्स है जिससे देश की पूरी आबादी डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से कनेक्टेड है, हॉस्पिटल्स को रेगुलेट करने वाली कोई संस्था नहीं है और इसी पर सरकार विचार कर रही है। और हेल्थ रेगुलेटर की जो डिमांड है वो लंबे वक्त से उठ रही है और कोविड के दौरान सबसे ज़्यादा हेल्थ रेगुलेटर की मांग उठी थी, क्योंकि जिस तरह की जो चार्जिंग की गई थी हॉस्पिटल्स के द्वारा, उसके बाद जो है हेल्थ रेगुलेटर की मांग उठती रही है। क्योंकि ये भी देखने में आया है कि देश के अंदर जो हॉस्पिटल के द्वारा ट्रीटमेंट पैकेजेस हैं, जो प्रोसीजर है उसकी कोई एक तय लिमिट नहीं है, उस पर कोई कैप नहीं है, तो उसी कड़ी में हेल्थ रेगुलेटर काफ़ी गेम चेंजर साबित हो सकता है। क्योंकि ये भी जो मेडिकल इन्फ्लेशन जिस तरह से बढ़ रहा है और मेडिकल इन्फ्लेशन का प्रभाव जो है वो इंश्योरेंस प्रीमियम में भी देखने को मिला है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी का यही कहना है कि ट्रीटमेंट पैकेजेस जो है वो हॉस्पिटल्स के द्वारा लगातार उसकी दरें बढ़ाई जा रही है और इसी तरह से इसी वजह से उन्हें भी अपना जो प्रीमियम है वो बढ़ाना पड़ रहा है। तो अगर देश के अंदर हेल्थ रेगुलेटर आता है तो हॉस्पिटल्स के द्वारा जो ओवर चार्जिंग की जाती है उस पर लगाम लगाई जा सकती है और जो एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल फॉलो किया जा सकेगा हॉस्पिटल्स के द्वारा, एक standard cost treatment packages follow किए जा सकेंगे हॉस्पिटल्स के द्वारा, तो काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट होगा healthcare sector के अंदर। और जिस तरह से अभी जो एक और स्थापना की गई नेशनल हेल्थ एक्सचेंज की, जहां पर तमाम तरह का जो डेटा है वो मौजूद होगा और उस डेटा की मदद से अगर रेगुलेटर जो है वो और ज़्यादा फाइन ट्यूनिंग कर पाएगा ट्रीटमेंट प्रोसीजर से जुड़ी हुई और तमाम तरह के जो पैकेजेस हैं हॉस्पिटल्स के द्वारा ऑफ़र किए जाते हैं, तो एक रेगुलेटर पर सरकार ने काम शुरू कर दिया है। और ये healthcare industry के लिए, इंश्योरेंस इंडस्ट्री के लिए भी काफ़ी गेम चेंजर मूवमेंट होगा, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनियों का यही कहना है कि हॉस्पिटल्स की ओवर चार्जिंग की वजह से, हॉस्पिटल के द्वारा जो दरें बढ़ाई जाती है उनकी वजह से ही क्लेम बढ़ जाते हैं और क्लेम बढ़ने की वजह से उनको प्रीमियम में बढ़ोतरी करनी पड़ती है। तो उम्मीद ये भी की जा रही है कि हेल्थ रेगुलेटर के बाद जो अफोर्डेबल इंश्योरेंस भी लोगों को मिल पाएगा और जिससे जो सरकार का और रेगुलेटर का सपना है इंश्योरेंस फॉर ऑल को भी पूरा किया जा सकता है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अनुराग आपका ये जानकारी देने के लिए। तो एक और बड़ी खबर, healthcare रेगुलेटर, जैसे कि हम टेलीकॉम रेगुलेटर सुनते हैं, इंश्योरेंस में आईआरडीए है, वैसे ही अब healthcare सेक्टर से भी जुड़े रेगुलेटर की बात की जा रही है जो कि ओवरचार्जिंग को नियंत्रित करेगी, इलाज के खर्च को नियंत्रित करेगी, क्योंकि इन सब चीज़ों से इंश्योरेंस सेक्टर पर भी कहीं ना कहीं असर पड़ रहा था और उनके लिए भी मुश्किलें बढ़ रही थी। तो एक बड़ा डेवलपमेंट हो सकता है। विनीत जी, हम चुनाव के पहले देखेंगे इस तरह की खबरें काफ़ी निकल कर आ रही हैं। आ, आ, अब इंतज़ार होगा अगर इस पर कुछ अहम फैसला निकल कर आता है, लेकिन अगर ऐसा कुछ वाकई स्ट्रीमलाइन हो जाए तो फिर क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं आप हॉस्पिटल शेयर पर या फिर हेल्थ केयर स्पेस पर?
है कि हॉस्पिटल के शेयर जिनके प्राइसेस बहुत तेजी से बढ़ चुके गए हैं, इसमें हो सकता है कि थोड़ा सा एबिटा मार्जिन पे कंट्रोल आ जावे, जिसके कारण आप देखोगे कि हॉस्पिटल्स की जो प्रॉफिटेबिलिटी है उस पर थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है। और अगर इसके पीछे आपके इंश्योरेंस प्रीमियम्स कम हो जाते हैं तो इंश्योरेंस प्रीमियम स्टॉक्स में अच्छी खासी बूम आ सकती है फ्रॉम इंक्रीज्ड परचेसिंग। और हमें इसमें रेलिगेयर जैसा शेयर है जो हमारा टॉप पिक रहेगा इस सेक्टर में।
बिल्कुल, तो ये नजरिया पूरे इंश्योरेंस सेक्टर को लेकर और इन।